हाय एवरीवन, मैं वीरेंद्र कुमार, आप सभी का अपने चैनल VKC Learning Point पे स्वागत है। आज हम सभी इस वीडियो के अंतर्गत देखेंगे कि सीवर उपांग या साज सामान क्या होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि सीवर किसे कहा जाता है। यदि भूमि सतह यहाँ पे दिखाया गया है और भूमि सतह से नीचे कोई पाइपलाइन बिछाया गया हो, लेकिन इस पाइपलाइन के द्वारा उस शहर या क्षेत्र का जो गंदा जल हो, उस गंदा जल को बाहर ले जाने के लिए बिछाया गया हो तो वह सीवर कहलाता है। दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है, भूमि सतह से नीचे किसी शहर क्षेत्र में उपस्थित गंदा जल को बाहर निकालने के लिए जो भूमिगत पाइपलाइन बिछाई जाती है उसी को सीवर कहा जाता है। जो हमारा सीवर लाइन होता है, इसको सुचारू रूप से चलाने के लिए यह कहा जा सकता है कि सीवर, जो सीवर के अंदर गंदा जल बहता है, इस गंदे जल के साथ बहुत सारी अशुद्धियाँ, कुछ ठोस पदार्थ तथा कुछ तैरने वाले पदार्थ, तैरने वाले पदार्थ और कुछ तेलीय पदार्थ, ये सब मिले होते हैं। तो जब सीवेज का प्रवाह सीवर के अंदर से होता है, उस दौरान जब सीवेज का वेग कम हो जाता है या श्वासोधी वेग से कम हो जाता है, तो सीवेज में जो निलंबित ठोस कण होते हैं वो इनके तली पर बैठने लगते हैं, जिससे यह अवरुद्ध हो सकता है। तो अवरुद्ध हो जाएगा तो इस सीवर लाइन में, सीवर में जो सीवेज का प्रवाह हो रहा था वह रुक जाता है। तो यह रुक जाने के कारण क्षेत्र में तमाम प्रकार के वातावरण प्रभावित होने लगता है। इसके लिए क्या किया जाता है कि कुछ सीवर उपांग बनाए जाते हैं। सीवर उपांग जो बनाए जाते हैं, ये सीवर लाइनों पे, लाइनों या पाइपों पे कुछ युक्तियाँ स्थापित की जाती हैं, या जो सीवर लाइन की देखभाल या अनुरक्षण के लिए या रख रखाव के लिए जो अतिरिक्त अवयव या डिवाइस सीवर लाइन पे बनाए जाते हैं, वह सारे सीवर उपांग कहलाते हैं। यदि किसी कारण से सीवर लाइन हमारा अवरुद्ध हो जाता है तो अवरुद्ध को हटाने के लिए सीवर उपांग या साज सामान का प्रयोग किया जाता है। अब इसके अंतर्गत हमारा सबसे पहला मैनहोल, ड्राफ्ट मैनहोल, प्रवेश द्वार, lamp hole, catch basin, उल्टा साइफन, धावन टंकी, संवातन पाइप, ट्रेप और वर्षा जल विमोचन, ये सारे आते हैं। अब हम सबसे पहले बात करते हैं कि जो ये मैनहोल है, तो यह मैनहोल जो हमारा होता है, इस मैनहोल के मुख्य रूप से चार भाग होते हैं। एक ढक्कन, दूसरा होता है प्रवेश शाफ्ट, प्रवेश शाफ्ट, एक कार्यकारी कक्ष होता है और एक अर्धवृत्ताकार नाली होती है। तो ये सब एक सीवर उपांग के अंतर्गत मैनहोल में लगे होते हैं। मैनहोल का मा, मान क्या है या काम क्या है अगर कहा जाए तो सीवर जब किसी कारण से अवरुद्ध हो जाता है तो उसके अवरुद्ध को दूर करने के लिए हम मैनहोल का प्रयोग करते हैं। जो हमारा मैनहोल होता है यह वर्गाकार आकार, वृत्ताकार आकार में बने होते हैं। दूसरी अगर बात किया जाए ड्राफ्ट मैनहोल, तो यह भी हमारा मैनहोल जैसा ही होता है, लेकिन इसमें किया क्या जाता है कि जब दो सीवर पाइपलाइनें अलग-अलग ऊंचाई पे आ रही हों, जैसे कहा जाए जीएल यहाँ पे है तो एक सीवर लाइन यहाँ पे है और दूसरी सीवर लाइन यहाँ से आ रही हो, तो इन दोनों सीवर लाइनों को आपस में जोड़ने के लिए ड्राफ्ट मैनहोल बनाया जाता है। इसके बाद अगर बात किया जाए कि प्रवेश द्वार क्या होता है, तो जो हमारा सड़क होता है, सड़क पे साइडों में फुटपाथ बनाया जाता है। तो जब वर्षा होती है तो ये वर्षा का जल इस सड़कों से होकर के फुटपाथ के तरफ जाता है और इन्हीं सड़कों के नीचे यदि सीवर लाइन बिछाए गए हैं तो यहाँ पे इस प्रकार से व्यवस्था बनाई जाती है कि वर्षा का जल एक पाइप के द्वारा होते हुए सीवर लाइन में चला आए। तो वह हमारा यहाँ पे जो व्यवस्था बनाया गया वह प्रवेश द्वार बनाया गया। इसके बाद हम बात करते हैं lamp hole की। तो lamp hole जो हमारा सीवर लाइन होता है उसमें यह पता लगाने के लिए बनाया जाता है या बना होता है कि हमारा अवरुद्ध हुआ है या नहीं हुआ है। जैसे कहा जाए कि सीवर लाइन इस प्रकार से बिछाया गया है तो यहाँ पे एक lamp hole बना दिया गया और यहाँ पे एक lamp hole बना दिया गया। अब इसमें क्या किया जाता है कि एक जलती हुई लालटेन ली जाती है या लैंप और यहाँ से नीचे की तरफ लटकाया जाता है और व्यक्ति के द्वारा इस मैनहोल में आकर के और यहाँ से यदि यह जलती हुई लालटेन यहाँ से दिखाई देती है तो सीवेज सीवर हमारा अवरुद्ध नहीं है, और यदि दिखाई नहीं देती है तो अवरुद्ध हो जाता है। इसको पता लगाने के लिए कि सीवर लाइन हमारा अवरुद्ध हुआ है या नहीं तो lamp hole का प्रयोग करते हैं। अगर वहीं बात किया जाए कि catch basin क्या होता है, तो जो हमारा सड़क होता है, अब यहाँ पे यदि वर्षा होती है तो ये वर्षा के कारण सड़क के सतह पे उपस्थित कुछ छोटे-छोटे या निलंबित कण होते हैं, सिल्ट, बालू या छोटे-छोटे पत्थर के टुकड़े, ये इन्हीं प्रवेश द्वारों से होकर के सीवर लाइन में चले आते हैं। तो इनको यहाँ पे रोकने के लिए एक व्यवस्था बनाई जाती है जिसको कहा जाता है catch basin. उल्टा साइफन की बात किया जाए क्या होता है, जैसे कहा जाए कि कोई सीवर लाइन लेकर के जाया जा रहा था, लेकिन आगे क्या हुआ कि कोई नदी आ गई या नहर कह सकते हैं, या पुल आ गया, या फिर पुल के अलावा रेलवे ट्रैक वगैरह आ गया, जिससे क्या करना पड़े कि जो ये सीवर लाइन सीधी दिशा में ले जाया जा रहा था इसको कुछ नीचा ले जा कर के फिर उठाना पड़े, यानी इसकी द्रव्य ढाल रेखा जो थी उससे भी नीचे सीवर लाइन को बिछाना पड़े, तो वहाँ पे हम उल्टा साइफन का निर्माण करते हैं। धावन टंकी क्या होता है कि जो सीवर लाइन होता है तो इसकी साफ सफाई के लिए स्वचालित धावन टंकी का प्रयोग करते हैं। जैसे अगर भवनों से जल निकासी की व्यवस्था बनाई गई तो उसमें छोटे कण या मिट्टी के कण धूल जा सकते हैं, जिससे वो पाइप हमारा अवरुद्ध हो सकता है। तो वहाँ पे एक धावन टंकी लगा दी जाती है, जिससे क्या होता है कि जब सीवेज जाता है तो अधिक मात्रा में प्रवाह होने के कारण जो निलंबित कण तले पर बैठने लगते हैं वो आगे की तरफ निकल जाते हैं। एक हमारा है संवातन पाइप। इसका कार्य है कि जब सीवर में कई प्रकार के अशुद्धियाँ या जल के साथ मिलकर के आती हैं, जो हमारा सीवेज होता है, तो जब सीवर लाइन के अंदर ये सारे आते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि उनका अपघटन होने लगता है, या कह सकते हैं कि ऑक्सीकरण होने लगता है, जिससे कि इसमें तमाम प्रकार की गैसें, जैसे कह सकते हैं मीथेन हो गया, एच टू एस हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया और बहुत सारी गैसें निकलने लगती हैं। तो इन गैसों को पाइपलाइन से बाहर निकालने के लिए वहाँ पे एक संवातन शाफ्ट बना दिया जाता है। अगर यह ना बनाया जाए तो जब इसमें मीथेन की मात्रा अधिक हो जाएगी तो पाइप के अंदर विस्फोट होने की संभावना हो जाती है, इसलिए इसको बाहर निकाल देते हैं। ट्रैप की बात किया जाए तो भवनों से जल निकासी के लिए सीधा सीधा ना निकाल करके वहाँ पे हम क्या करते हैं, ट्रैप लगा देते हैं। ट्रैप लगाने का उद्देश्य यह होता है कि जब सीवर लाइन में सीवेज का अपघटन या ऑक्सीकरण होता है तो उस दौरान उसमें से जो अनेक प्रकार की गैसें बाहर आती हैं, उन गैसों को भवनों में आने से रोकने के लिए जो व्यवस्था बनाई जाती है उसी को ट्रैप कहा जाता है। वर्षा जल विमोचन कार्य। वर्षा जल विमोचन कार्य में क्या होता है कि अगर कोई हमारा सीवर हो सीवर हो और इस सीवर में सीवेज और वर्षा जल दोनों प्रवाहित हो रहे हैं, तो वर्षा जल विमोचन के द्वारा क्या किया जाता है कि सीवेज और वर्षा जल को एक ही सीवर में बह रहे बह रहे होते हैं तो इनको अलग किया जाता है, यानी वर्षा जल को कुछ मात्रा को सीवेज से अलग कर दिया जाता है। तो जो यह कार्य किया जाता है वह हमारा वर्षा विमोचन के अंतर्गत किया जाता है। तो ये सब हमारे थे कि सीवर उपांग या सीवर साज सामान, जिसमें ये सारे अवयव बनाए जाते हैं सीवेज के कह सकते हैं रख रखाव, मरम्मत या निरीक्षण के लिए, या किसी कारण से यदि सीवर हमारा अवरुद्ध हो जाता है तो इनमें से किसी प्रकार की युक्ति का प्रयोग करके अवरुद्ध को दूर किया जाता है। अब ये जो सारे बताए गए बिंदुवार, इनको हम एक एक टॉपिक पे अलग से वीडियो तैयार करेंगे, जिसमें आपको सबसे पहले मैन होल के बारे में जानकारी दी जाएगी। इसके अलावा धीरे धीरे करके सारे टॉपिकों पे आपको जानकारी दी जाएगी। अगर यह वीडियो आप सबको अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।